नमस्कार दोस्तों आज मैं आपको सुनाने जा रहा हूँ दिल को छू लेने वाली कहानी जो आपको गाउं की सादगी और प्रेम की गहराई मिले जाएगी यह कहानी पलासपुर गाउं की है जहां हरे भरे खेद, मिट्टी की खुश्बू और लोगों की सादगी बसती है और जानते हैं कि ऐसी क्या दुखत कहानी है जो हम लोगों को जानना चाहिए पलासपुर गाउं की सजीवता और शांती में एक नाम था गौरी गौरी जिसकी सुन्दर्ता और मासुमियत पूरे गाउं में चर्चित थी उसकी हंसी में एक ऐसी मिठास थी जो किसी का विदिल जीत ले सकती थी गौरी के पिता गाउं के मुखिया थे और उनकी मा एक धारमिक महला थी गौरी का दिल गाउं के एक साधान लेकिन महनती वक मोहन के लिए धड़कता था मोहन एक गरीब परिवार से था लेकिन उसकी मानदारी और महनत उसे गाउं का प्रिये बना दिया था उसकी मा बच्पन में ही गुजर गई थी और उसके पिता ने ही उसको पाला था गौरी और मोहन की पहली मुलाकात गाउं के मंदिर के पास होई थी मोहन अपने पिता के साथ मंदिर आया था और गौरी अपनी मा के साथ आई थी उसके नजरे मिली और दिल में अजीब सा अहसास हुआ धीरे धीरे उनकी मुलाकाते बढ़ने लगी और वह एक दूसरे के करीब आ गए एक दिन मोहन ने गौरी से अपने दिल की बात कह दी बोला गौरी मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ क्या तुम मेरे साथ पूरी जिंदगी बिताने के लिए तयार हूँ गौरी की आँखों में आसुआ गए उसने मोहन को गले लगा लिया और कहा हा मोहन मैं तुमसे बहुत प्यार करती हूँ लेकिन गाओं की परब्बनाएं और समाजिक नियमों ने उनके प्यार के रास्ते में बड़ी दिवार खड़ी करती है गौरी उच्चिजात की थी जबकि मोहन निम्न जातिका था यहां अंतर दोनों के परिवारों और समाज के लिए असनिया था दोनों का प्यार गहरा होता चला गया और वह एक दूसरे से मिलने लगे गौरी की पिता ने जब उसकी और मोहन की प्रेम कहानी सुनी तो वह आग बबुला होगे उन्होंने गौरी को घर के कमरे में बंद कर दिया और उसे मोहन से मिलने के लिए सक्त मना कर दिया गौरी की माने भी उसे समझाने की कोशिस की की बेटी या समाज कभी हमारे रिस्ते को सुविकार नहीं करेगा हमें इन परंपराओं का पालन करना चाहिए दूसरी और मोहन के पिता ने भी उसे समझाया, बेटा, हम गरीब हैं और निमने जातिके हैं, हमें इस समाज की सीमाई समझनी होगी, यहाँ प्यार हमें परबात करतेगा गौरी और मोहन के लिए यहां समय बहुत कथिन था वो एक दूसरे से मिलने के लिए तरस्ते रहे लेकिन गाओं के दिवारों ने उन्हें दूर कर दिया फिर भी उसका प्यार कभी कम नहीं हुआ एक दिन मोहन ने गौरी से मिलने का फैसला किया रात के अधेरे में वह चोरी छिपे गवरी के घर के पास पहुचा और उसकी खिड़की के नीचे से खड़ा हो गया और बोला गवरी क्या तुम मुझे सुन सकती हो उसने धीदे से पुकारा गवरी ने खिड़की खोली और उसे देखा मोहन मुझे तुम से मिलकर बहुत खुशी हो रही लेकिन यहाँ बहुत समय खतरनाक है लेकिन यहाँ बहुत खतरनाक है मोहन तुम यहाँ से चले जाओ नहीं तो लोग बहुत परिसान करेंगे हमको और तुमको मोहन ने उसका हाथ पकड़ा और कहा गवरी चलो हम इस गाउं को छोड़ कर कहीं दूर चले जाते हैं जहां कोई हमें नहीं जानता हो वहां हम अपनी नई जिंदगी शुरू करेंगे गौरी ने कुछ पल सोचा और फिर सहमती में सिरह लाया कहा हां मोहन मैं तुम्हारे साथ कहीं भी चलूँगी अगली रात दोनों ने भागने की उजना बनाई वह गाउं के बाहरी इलागे में मिले और वहां से चल पड़े रास्ते में अपने भविस्ट के सबने गुंते रहे लेकिन किस्मत को कुछ और ही मनजूर थी गाउं वाले उनकी गैर महजूदगी को नोटिस किया और उनकी परिवानों को सूचना दे दी गोरी और मोहन अभी कुछ ही दूर पहुंचे थे कि गाउं वाले जो उन्हें ढून रहे थे वहां पहुंच गे उन्होंने दोनों को पकड़ लिया और गाउं वापस ले आए गाउं के पंचायत ने यह पहंचला किया कि दोनों को सजा दी जाए ताकि भविस में कोई और इस तरह से गलती ना करे गोरी और मोहन को गाउं के चौपाल में लाया गया दोनों के चेरे बड़र और दुख साफ नजर आ रहा था गोरी की पिता ने रोते हुए कहा गोरी तुमने हमारा मान मर्यादा मिट्टी में मिला दिया मोहन के पिता ने भी सिर्जुगागर कहा बेटा तुमने हमें सरमेंदा कर दिया फिर पंचायत में फैंसला सुनाया कि दोनों को गाउं से निकाल दिया जाए और वोगे कभी भी वापस नहीं आ सके गौरी और मोहन एक दूसरे को आखरी वार गले लगाए और आस्वों को पूछे और दोनों एक साथ गाउं से बाहर से लेगे वोगे दोनों गाउं से दूर एक अज्जान जगा पर पहुँचे लेकिन उनके दिल में गाउं और अपने परिवार की यादे हमेशा बनी रही उन्होंने वहाँ अपनी नई जिन्दगी शुरू करने की कोशिस की लेकिन समाज की कड़वी सचाई ने उन्हें कभी चैन से चीने नहीं दिया कुछ साल बाद एक दिन मोहन बीमार पड़ गया उसके पास इलाज कराने के लिए भी पैसे नहीं थे गौरी ने बहुत कोशिस की लेकिन उसे बचा नहीं पाई मोहन की मौत हो गई मोहन के मौत के बाद गौरी का दिल तूट गया वह अकेली रह गई लेकिन उसने मोहन की यादों को अपने दिल में जिन्दा रखा मोहन ने कहा था कि हम लोग एक ऐसा स्कूल बनाएंगे जिसमें गरीब और अनात बच्चे पढ़ेंगे जो आगे बढ़ेंगे गौरी ने मोहन के सपने को पूरा करने का भैसला किया उसने एक छोटे से स्कूल की अस्थापना की जहां गाओं के गरीब बच्चों को सिच्छा मिल सके उसने अपना पूरा जीवन मोहन की यादों के साथ विताया लेकिन कभी किसी से प्यार नहीं किया गौरी की कहानी पलास पुर गाओं में एक मिसाल बन गई लोग उनके प्यार की कदर भी करने लगे और धीरे-धीरे समाज में बदलाव भी आया लेकिन गौरी और मोहन की दुखत प्रेम कहानी हमेशा यादगार बनी रह गई जो सिखाती है कि सच्चा प्यार कभी मारता न और इस वीडियो को लाइक और शेर करना ना भूलें मिलते हैं अगली बार किसी और नई और दिल्चस्प कहानी के साथ तब तक के लिए आप खुश रहें मस्त रहें और अपने प्रिये जनों का ख्यार लखें नमस्कार